Hello Friends, क्या आप ग्रामीण इलाकों में अपना खुद का हेल्थ केयर सेंटर खोलना चाहते हो? क्या आप इजी तरीके से डॉक्टर बन के मरीजों का इलाज करना चाहते हो? तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा कोर्स लेके आया हूँ जिसको महज ट्वेल्थ के बाद करने से ही आप अपना खुद का क्लिनिक ओपन कर सकते हो और मरीजों का इलाज कर सकते हो। जिस कोर्स की मैं बात कर रहा हूँ उस कोर्स का नाम है CMS ED course. दोस्तों, इस कोर्स को ग्रामीण इलाकों में हेल्थ केयर सर्विसेज को बढ़ाने और उसको मजबूत करने के लिए डेवलप किया गया है। इस कोर्स को WHO and supreme court के जरिए भी मान्यता प्राप्त हुई है। तो दोस्तों, आज के इस स्पेशल वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूं कि CMS ED course क्या है, इस कोर्स को करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इस कोर्स को करने के लिए कितने रुपीस तक की फीस लगेगी, कितना समय लगेगा और इस कोर्स को करने के लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा और ये कोर्स यूनिवर्सिटी से करे या फिर कॉलेज से करे। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और CMS ED course के बारे में फुल डिटेल्स में जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि CMS ED course क्या है। CMS ED का full form community medical service and essential drug होता है। इस कोर्स के अंदर आपको बीमारी की पूरी जानकारी तो दी जाती है, साथ ही साथ आपको उस बीमारी के लिए मरीज को कौन सी दवाई देनी है इसके बारे में भी फुल डिटेल में सिखाया जाता है। CMS ED एक ऐसा डिप्लोमा कोर्स है जिसको Indian health and education council new Delhi के द्वारा भी अप्रूव किया गया है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि इस कोर्स को करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन कौन सा स्टूडेंट इस कोर्स को करके अपनी लाइफ सेट कर सकता है। तो दोस्तों, CMS ED का कोर्स स्टूडेंट डायरेक्ट टेंथ के बाद भी कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो साइंस ट्वेल्थ के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद भी इस कोर्स को कर सकते हो। CMS ED का कोर्स करने के लिए कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं होती। और दोस्तों, इस कोर्स को करने के लिए कोई भी एज लिमिट नहीं है, किसी भी एज का पर्सन इस कोर्स को कर सकता है। और दोस्तों, हम में से कई सारे स्टूडेंट्स का ये सवाल होता है कि CMS ED का कोर्स यूनिवर्सिटी से करना चाहिए या फिर कॉलेज से करना चाहिए। तो दोस्तों, इस कोर्स को कॉलेज से करना बेहतर रहेगा। तो दोस्तों, अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि CMS ED का कोर्स करने के लिए कितना समय लगेगा, इस कोर्स को करने के लिए कितने रुपीस तक की फीस आएगी और CMS ED का कोर्स करने के लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा। CMS ED एक डिप्लोमा कोर्स है और इस कोर्स को करने के लिए लगभग दो साल का समय लगता है। और दोस्तों, इस कोर्स को करने के लिए अगर मैं आपको एक बेस्ट कॉलेज सजेस्ट करूं तो दोस्तों वो है MS Group of Institutions और ये कॉलेज उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में है। अगर आप लखनऊ शहर में रहने वाले हैं तो दोस्तों आपने इस कॉलेज का नाम जरूर सुना होगा। इस कॉलेज की फैसिलिटीज के बारे में बात करूं तो दोस्तों ये कॉलेज CMS ED के लिए एक बेस्ट कॉलेज है और इस कॉलेज की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ से हुई है। अभी तक इस कॉलेज से डेढ़ हजार से भी ज्यादा लोगों ने cms ed का कोर्स कंप्लीट किया है। देश के अलग अलग राज्यों से बहुत सारे स्टूडेंट इस कॉलेज में cms ed के कोर्स के लिए एडमिशन ले रहे हैं, जैसे कि बिहार, झारखंड, दिल्ली, राजस्थान। मतलब इस कॉलेज से कंप्लीट किया हुआ कोर्स पूरे इंडिया में मान्य प्राप्त है। इस कॉलेज का अपना खुद का चैरिटेबल हॉस्पिटल भी है, जहां से आपको सिक्स मंथ की इंटर्नशिप भी करवाई जाएगी और इस कॉलेज से बहुत सारे स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप भी दी गई है ताकि उनको अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने में पैसों की दिक्कत ना आए। अगर हम इस कॉलेज की फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो दोस्तों cms ed के दो साल के कोर्स के लिए सिर्फ इक्यावन हजार रुपीस चार्ज किए जाते हैं। इस कॉलेज के अंदर आपको बड़ी लेबोरेटरीज मिलती है, क्लासरूम्स मिलते हैं तथा अन्य सुविधा भी आपको दी जाती है। साथ ही साथ ये कॉलेज आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से cms ed का कोर्स सिखाने में सक्षम है। अगर आप इस कॉलेज के हॉस्टल में ही रहना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको रहने के लिए दो हजार रुपीज हॉस्टल की फीस देनी पड़ेगी और अगर आपको खाना पीना उसके अंदर इंक्लूड करना है तो दोस्तों उसके लिए आपको तीन हजार रुपीज एक्स्ट्रा देने पड़ सकते हैं। मतलब अगर आप किसी दूर के राज्य से यहाँ पर आए हो तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए हॉस्टल भी मौजूद है। तो अगर आप लखनऊ शहर से है या फिर उत्तर प्रदेश राज्य से रहने वाले हो या फिर आप इंडिया में कहीं से भी हो और आपको cms ed का कोर्स करना है तो दोस्तों मैं आपको यही कॉलेज प्रेफर करूंगा। अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पर स्क्रीन में दिखे हुए नंबर पर कॉल कर सकते हो। और अगर आपको विदाउट नीट और विदाउट एमबीबीएस डॉक्टर बनना है तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो भी अपलोड किया है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।